Hey guys, good morning, कैसे हैं आप लोग? आपका मोस्ट welcome है हमारे Session में। My name is Abhijeet Mishra, I am your G educator और हम बात कर रहे हैं आज अपने 4 Feb current affairs की। I hope कि आप लोग अच्छे होंगे और बिल्कुल बहुत बढ़िया से पढ़ाई कर रहे होंगे, अपने गोल की तरफ अग्रसर होंगे। uh, जैसे फॉर एग्जाम्पल बहुत लोग के एग्जाम्स जो हैं वो हैं आज ही हैं, और जिनका आज एग्जाम उनको बेस्ट ऑफ लक, जिनका एग्जाम अभी आगे होने वाला है उनको बस ये कहना चाहूँगा पढ़ाई करते रहें, और जिनका किसी वजह से सिलेक्शन इस बार नहीं हुआ या फिर जो पहली बार तैयारी कर रहे हैं तो गाइस कैलेंडर आ चुका है, टारगेट्स आपके सामने हैं <clears throat> और आपको इस बार अपने टारगेट को अचीव करना है। चलिए शुरू करते हैं अपना Session. कौन कौन से पॉइंट है। सबसे पहले आप लोग अगर अनअकैडमी पर मुझे फॉलो नहीं किए हैं तो फॉलो कर लीजिए, क्योंकि मेरे लेक्चर्स के नोटिफिकेशन तभी आपको मिलेंगे। फॉर एग्जाम्पल आज दिन के 12 बजे हम लोग पढ़ने वाले हैं strategy to crack the general awareness for the RRB clerical and the IBPS clerical. कितने बजे? 12 बजे। तो आप फॉलो करेंगे तो नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएंगे, ठीक है, तो फॉलो कर लीजिए मुझे। और गाइज अगर हम बात करें आपसे अनअकैडमी के बारे में, तो यहाँ पर आपको एक पेज दिखाई पड़ रहा है अनअकैडमी bank exams की बात करें तो ये टॉप एजुकेटर्स हैं, टॉप बैचेस हैं। आ, कहीं मैं हूँ यहाँ पे, हाँ मैं यहाँ पर मुझे दिख रहा है एकदम कोने में, ठीक है <laughs> यहाँ पर आप मुझे देख सकते हो। तो हम लोग भी टॉप एजुकेटर्स में आते हैं, तो इसलिए हमारे बैचेस भी आते हैं, आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं। शायद मेरी इमेज छुप रही है मेरे से पीछे, नहीं दिख रही है, दिख रही है, है ना, तो आप देख सकते हैं मुझे। ये हमारी TEAMNASA भी यहाँ पे है, Amit sir, Sachin sir, Narendra sir और लास्ट में मैं, ठीक। तो गाइज ये हमारा आ, मतलब इंट्रोडक्शन है एक तरह से। तो हमारे प्रॉपर बैचेस आते रहते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे कामयाबी batch State Bank of India PO for the 2021 हमने लॉन्च किया हुआ है, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। बैच ज्वाइन करने पर आपको 70 प्लस एजुकेटर्स के कंटेंट मिलते हैं, आपका मन आप किसी को भी फॉलो कर सकते हैं। 300 प्लस क्लासेस डेली लेवल पे आपको मिल रहे हैं भाई, 40,000 रिकॉर्डेड कंटेंट आपको मिल रहे हैं घंटे के, 20,000 क्वेश्चन डेली आपको मिलते हैं। हर वीक हम 30 प्लस बैच लॉन्च करते हैं और ये 30 प्लस बैच के लिए आपको अलग-अलग फीस पे करने की जरूरत नहीं है, आप एक ही बार में फीस पे करके सारे कोर्सेज देख सकते हो। अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लीजिए और यहाँ पर जाके फोन नंबर डाल के अपना नंबर वेरीफाई कर लीजिए। आपके सामने क्या होगा, आपके सामने ये पेज खुल के आएगा, चूज your goal, वहां पर बैंक एग्जाम क्लिक कर लीजिए। गेट सब्सक्रिप्शन में आप यहाँ पे क्लिक कर लेंगे तो आपको ये पेज खुल के मिलेगा जहां पर आपको TEAMNASA कोड डालना है और TEAMNASA कोड डालने के बाद आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा 10% का। ये कोड आपके हर तरह के एग्जाम्स के लिए, चाहे रेलवे हो, एसएससी हो, banking, यूपीएससी, कैट या फिर आपके छोटे भाई बहन, कोई सखी सहेली, कोई भी किसी और भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये कोड सब जगह लगेगा 10% के लिए। <laughs> चलिए शुरू करते हैं अपना Session. कौन कौन से पॉइंट हमारे पास है, तो स्टार्टिंग करेंगे हमेशा की तरह मोटिवेशनल कोट के साथ। और आज मोटिवेशनल कोट में कोई लाइंस नहीं, आज फिगर है। I hope कि आप इस फिगर को समझेंगे।
ये कंपटीशन है, आ, सब लोग एग्जाम को बीट करने के लिए आपस में लड़ रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन आगे वही बढ़ पाया है जिसके पास प्रॉपर एक स्ट्रेटजी है, जिसके दिमाग खुले हुए हैं और जो स्वार्थी होकर अपने लिए पढ़ाई करता है। गाइस आप देखें ना, एक बोझ लेकर आप आगे दौड़ते हो, <clears throat> अब उस बोझ को किस तरह से आप लेते हो, यहां पर आपको फिगर में दिखाई पड़ रहा है कि तीन बंदे जो हैं वो किस तरह से आगे बढ़ रहे हैं और एक बंदा कितने स्मार्टली आगे बढ़ रहा है ना। तो एग्जैक्टली में क्या होता है ना कि जब हम प्रिपरेशन करते हैं, जैसे मैं चैट पर भी देखता हूं, मुझे एक बात से थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है ना कि आप अपने आप की बात क्यों नहीं सुनते। कोई दूसरा बोलेगा कि सीटी आ गया, सीटी आ गया, परेशानी से <laughs> कमेंट आने शुरू हो जाते हैं। कोई बोलेगा ये बैंक प्राइवेट हो रहा है, कमेंट, अरे आप अपनी स्ट्रेटजी देखो ना, आपके अंदर क्या है। कोई बोल रहा है मैथ्स टफ आ रही है, तो मैं टफ आ रही है कहां से आ रही है, कहां, ये चीजें नहीं करनी है हमें। आपको किसी और को फॉलो नहीं करना है, आपको बस डे बाय डे इतना करते जाना है कि जो कल आप थे उससे बेटर आज आपको बनना है। डे बाय डे अपने अंदर इंप्रूवमेंट लाना है, कॉन्फिडेंस लाना है, मोटिवेशन लाना है। एग्जाम आपको देना है गाइस, हाँ, और एक दिन ऐसा आएगा कि जिनसे आप सजेशन लेते हैं वो वही रह जाएंगे और आप सिलेक्शन ले लेंगे। तो अपने आप को बेस्ट समझिए ना, कॉम्प्लेक्स फीलिंग नहीं होनी चाहिए, अपने आप को लूजर नहीं समझना चाहिए। भाई अगर तुम अपने आप को इंपॉर्टेंस नहीं दोगे तो दुनिया तुम्हें इंपॉर्टेंस नहीं देगी भाई लोग, ये बात समझ लो। ये मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस भी आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूं, आप बेस्ट हैं। और आ, मैं फॉलोअर हूं स्वामी विवेकानंद जी का, उन्होंने एक बात बोली थी, अगर आप दिन में अपने आप से बातें नहीं करते हो, मतलब अपने आप से बातों बात करने का मतलब खुद से स्ट्रेटजी नहीं बनाते हो, अपनी स्ट्रेंथ अपनी वीकनेस सुन के, तो आप दुनिया के सबसे बेस्ट इंसान से बात नहीं करते। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं अपना सेशन। कौन कौन से पॉइंट हमारे पास हैं, तो हमेशा की तरह हम आज स्टार्ट करेंगे रिपोर्ट और इंडिसेस से। और रिपोर्ट और इंडिसेस में हमारे इंडिसेस का नाम क्या है आज, economic intelligence unit democracy index. ठीक है, तो जो हमारा इंडेक्स हमको आज यहाँ पे मिल रहा है वो क्या है, वो है डेमोक्रेसी इंडेक्स। और इसमें इंडिया फिफ्टी थर्ड नंबर पे है, top by the Norway. India fifty third number पे है, टॉप बाय द नॉर्वे. आप कोई भी एग्जाम देने जाओ उसमें रिपोर्ट और इंडिसेस हमेशा एग्जाम में एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, चाहे वो रेलवे का एग्जाम हो, एसएससी का, BANKING का, कोई भी हो। ये पॉइंट आपको पढ़ना ही पढ़ना है। इन सारे पॉइंट को टेबुलर फॉर्म में आपके लिए हम लेकर आए हैं, देख लीजिए गाइस। तो what is the name of the index, index का नाम क्या है, तो आप देख लें यहाँ पर। इंडेक्स का नाम यहाँ पर आपको हम दे रहे हैं 2020 का democracy index global ranking. Democracy mean समझते हैं ना आप लोग। और ये इंडेक्स रिलीज किसने किया है, द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट। तो जो भी लोग नए हैं इस क्लास में वो सुन लें, जब भी इंडेक्स पढ़िए तो ये हमेशा पढ़िए किसने इसे रिलीज किया, आपके एग्जाम में आते हैं क्वेश्चन। ठीक है, Top by the Norway, Norway ने टॉप किया है, आपको यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है। सेकंड रैंक पे आइसलैंड है, थर्ड रैंक पे स्वीडन है, फोर्थ नंबर पे न्यूजीलैंड है, पांचवें पे कनाडा है और इंडिया की रैंक फिफ्टी थर्ड नंबर पे, इंडिया की रैंक फिफ्टी थर्ड नंबर पे है। तो एक पॉइंट तो हमने आपको बताया। फिर देख लें भाई लोग, इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट की हम बात कर रहे हैं, डेमोक्रेसी इंडेक्स की बात करें, ये इंडेक्स का नाम देख लीजिएगा, top by the Norway, second rank by the Iceland. चाय बना दो भाई जल्दी से फटाक से, है ना। थर्ड नंबर पे स्वीडन, चौथे नंबर पे न्यूजीलैंड, पांचवे पे कनाडा, इंडिया रैंक फिफ्टी थर्ड। तो ये पॉइंट आपको ध्यान देना है। लेकिन इस बार देखिए हमारा current affairs लेटेस्ट पैटर्न की तरह चलेगा आपके, आपको बुरा लगे, आपको भला लगे, आपको बोरिंग लगे, हमें उससे मतलब नहीं है, क्योंकि हमेशा TEAMNASA का फोकस रहा है सिलेक्शन पर, ठीक है। तो पिछली गलतियों से सबक लेते हुए हम थोड़ी सी इंफॉर्मेशन आपको और देने वाले हैं। हो सकता हो कि आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ले कि इंडिया से नीचे कौन है, है ना, क्योंकि आस पड़ोस की बात होती है भाई, पड़ोसी इज ऑलवेज इंपॉर्टेंट। भाई पड़ोसियों से हम सीखते हैं यार, पड़ोसियों के घर शादी वादी होती है, हम खाना खाने चले जाते हैं, फ्री में पांच छह दिन खाना होता है, वो हमारे यहाँ आते हैं, हम लोग तीज त्यौहार, दीपावली, दशहरा, ईद सब साथ में मनाते हैं, जरूरी है, ठीक। तो इंडिया की रैंक पचपनवें नंबर पे है, श्रीलंका हमारा अड़सठवें नंबर पे है बेचारा, बांग्लादेश सेवेंटी सिक्स, पाकिस्तान जो हमारा है वो एक सौ पांच नंबर पे एंड अफगानिस्तान एक सौ उनतीस नंबर पे। तो इस इंडेक्स में इंडिया से नीचे कौन से देश हैं आप देख पा रहे हैं, लाइक श्रीलंका, लाइक बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ठीक है। <laughs> तो ये पॉइंट हमारा है, देख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। तो गाइस इंडिया से नीचे कौन कौन से देश हैं, हमने इसकी भी इंफॉर्मेशन दे दी आपको, ठीक है। अच्छा, कल बहुत सारे बच्चों के फीडबैक्स आए थे कि सर current affairs के बाद स्टैटिक होना चाहिए। मेरे भाइयों, मेरे आ, मेरे भाइयों, मेरे प्यारों, मेरे हरे पीले नीलो, समझो बेटा, कभी कभी ऐसा होता है ना कि रात में current affairs अपडेट नहीं होता है, सुबह अपडेट होता है, तो सुबह हमें टाइम नहीं मिलता, हम जल्दी जल्दी न्यूज कवर करते हैं, तो इसलिए स्टैटिक पॉइंट आपको उस दिन निकल नहीं दिए पाए। लेकिन आज हमने पूरी कोशिश की है कि आपकी जो भावनाओं को ठेस पहुंची है उसको हम रिकवर कर सकें। तो लास्ट में स्टैटिक जी के रिवीजन कराएंगे आपको, ठीक है, परेशान मत होइएगा। तो ये इंडेक्स हमारा हो गया गाइस, ठीक है। तो रिपोर्ट और इंडिसेस में पहला क्वेश्चन हमारे पास ये था, पहली न्यूज हमारे पास ये थी, एक बार फटाक से रिवाइज कर लीजिए। तो इंडिया की रैंक फिफ्टी थर्ड है, इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट की बात कर रहे हैं, डेमोक्रेसी इंडेक्स आया है, नॉर्वे टॉप पे है, नॉर्वे टॉप पे है, आइसलैंड दूसरे पे है, स्वीडन तीसरे नंबर पे है, न्यूजीलैंड चौथे नंबर पे है, कनाडा पांचवें नंबर पे है और इंडिया तिरपनवें नंबर पे है। श्रीलंका, बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान सब इंडिया से नीचे। चलिए अब बात करेंगे अपॉइंटमेंट और रिजाइन पर। मुझे मालूम है ये न्यूज आपको पहले ही मिल चुकी है, ये न्यूज आपको पहले ही मिल चुकी है। कैसे इसको हम याद रखें? तो गाइस देखो, होता क्या है ना कि current affairs में एक लाइन आप याद कर लोगे ना तो शायद उसे आप भूल जाओ, लेकिन कभी-कभी एक कहानी आपके दिमाग में सेट होती है ना तो आप उसे भूलते नहीं। फॉर एग्जाम्पल, आपको ये पता है कि जेफ बेजोस जो है वो अमेजन के सीईओ थे, और अभी मतलब इस क्वार्टर थ्री में, क्वार्टर थ्री का मतलब क्या होता है गाइज, आपको पता है कि बिजनेस की आप बात करेंगे तो फाइनेंशियल ईयर अप्रैल से शुरू होता है, है ना, अप्रैल से। तो अप्रैल से 31 मार्च चलता है 12 महीने। तो इन 12 महीने को हम क्वार्टर्स में डिवाइड करते हैं। क्वार्टर वन अप्रैल मई जून, क्वार्टर टू जुलाई अगस्त सितंबर, क्वार्टर थ्री सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर। तो इस साल के अक्टूबर नवंबर दिसंबर के टाइम पर ये अपना अपनी पोस्ट छोड़ देंगे, ठीक है, और एंडी जैसे जो है वो इनके प्लेस पर आ जाएंगे। तो अब सुनो ये है क्या, इसका मतलब क्या है गाइस। देखिए अभी तक अमेजोन की बात करें तो अमेजोन बेसिकली ई ई कॉमर्स पे आ, में मेन फोकस कंपनी थी, लेकिन गाइस अमेजन इसके अलावा भी बहुत सारे काम करती है। फॉर एग्जांपल इनका अपना क्लाउड है, इनकी अपनी क्लाउड कंप्यूटिंग है, अपना सर्वर्स है। इवन मैं आपको बताऊं अभी तक अमेरिका में एक सॉफ्टवेयर था वहां के पुलिस स्टेशन पर, फेशियल रिकॉग्निशन सॉफ्टवेयर, वो भी अमेजन ने बनाया था। मतलब इंसान का चेहरा पूरा एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, कोई भी क्राइम होता है तो जैसे आपने मूवीज में देखा होगा ना, तो अमेजन वो बना चुका था। लेकिन इसमें एक दिक्कत थी कि जो ब्लैक लोग थे ना, ब्लैक लोग, निग्रोस पीपल, उनके चेहरे पहचानने में थोड़ी सी मुश्किल होती थी, तो फिर उसे बंद कर दिया गया। तो अमेजन बहुत कुछ कर रहा है। For example Starlink satellite, internet पूरा फ्री करने के लिए अमेरिका में, है ना। तो अभी ई कॉमर्स से अमेजन का फोकस कहां शिफ्ट होगा? On the internet of things, artificial intelligence, क्योंकि एंडी जैसे जो हैं ये सीईओ थे अमेजन वेब सर्विसेज के, यानी अब अमेजन का मेन फोकस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तरफ ज्यादा होगा, मुझे ऐसा लगता है। चलिए आइए पूरी बात देख लेते हैं यहाँ पे। तो Amazon announce that founder Jeff Bezos will step down as the CEO of the company. By simple सी बात है यार, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, चीजें चेंज हो रही हैं। ई कॉमर्स में तो आप नंबर वन पर हैं, आप और किन चीजों पे नंबर वन हो सकते हैं? फॉर एग्जाम्पल आप क्वांट में नंबर वन है, आप रीजनिंग में नंबर वन है। ये मैं दावे से कहता हूं कि आप जीए में पुअर होंगे। जिनका क्वांट रीजनिंग अच्छी है वो जीए में पुअर है, और जिनका जीए अच्छा है वो क्वांट में पुअर है। तो why not on all subject, in all subject, like math में, रीजनिंग में, जीए में, सब में टॉप रहो ना यार। तो सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट मैं ऐसे में सुना कहता हूं, ठीक है। तो ये पॉइंट हमारा हो गया। देखिए ये कंपनी के बॉस है यार, तो ये इस्तीफा देना इसका मतलब नहीं निकाल दी जा रहे हैं, ये आराम करेंगे, मतलब दूसरे नए टैलेंट को मौका दे रहे हैं भाई कि तुम टैलेंटेड हो, अब तुम संभालो। नए लोग, नया ब्लड, नया मोटिवेशन, नया डेडिकेशन, डेफिनेटली कंपनी आगे जाएगी, ठीक है। तो ये याद रखिएगा बस। तो एंडी जेसी की बात कर ले, ये नए अमेजन के सीईओ बनेंगे, बस इतना बात हमें याद रखनी है, ठीक है। चलिए, तो हमने आपसे एक न्यूज की बात कर ली, रिपोर्ट और इंडिसेस की, और एक न्यूज की बात कर ली हमने आपसे अपॉइंटमेंट की। अब स्टेट लेवल न्यूज की बात करेंगे। तो गाइस आपको याद होगा अभी नीति आयोग ने इंडिया इनोवेशन इंडेक्स लॉन्च किया था और बड़े स्टेट में महाराष्ट्र नंबर टू पे था। तो महाराष्ट्र गवर्नमेंट कहना यह है कि हमारा टारगेट है अगले साल, तो नेक्स्ट ईयर जो इंडियाज इनोवेशन इंडेक्स होगा उसमें कर्नाटका को हम छोड़ेंगे पीछे और नंबर एक पर रहेंगे। और इसके लिए महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने अपने स्टेट में नई स्टार्टअप पॉलिसी लेकर आए हैं। इसके तहत क्या होगा, इसके तहत कुछ स्टार्टअप को चूज किया जाएगा और उनको कुछ फंडिंग दी जाएगी। आइए पूरी इंफॉर्मेशन आपको दिखाते हैं कौन कौन से पॉइंट हमारे पास है। Good morning guys, good morning. देखिए यहाँ पे तो चीफ मिनिस्टर ऑफ महाराष्ट्र कौन है भाई, नाम तो आप लोग जानते हैं। तो इन्होंने अपने स्टेट में स्टार्टअप इकोसिस्टम को बूस्ट करने के लिए महाराष्ट्र मतलब अपने स्टेट में एक स्कीम लॉन्च की है। एक बात ध्यान देना, महाराष्ट्र ने अपने स्टेट में स्टार्टअप इकोसिस्टम के लिए सिडबी से ऑलरेडी एग्रीमेंट किया भी हुआ है, सिडबी से, तो ये भी ध्यान दीजिएगा। Small industries development bank of India जिसका हेडक्वार्टर लखनऊ में है, ठीक। तो इतना पॉइंट हमारा क्लियर है, ये तो आपको पता ही है यार। अब देखो इस पूरे स्कीम में ये फेज वाइज स्कीम आएंगी। पहला फेज, पहले फेज में महाराष्ट्र गवर्नमेंट 125 से लेकर 150 स्टार्टअप को चूज करेंगे और उनको 2 लाख से लेकर 10 लाख रुपए का फाइनेंशियली हेल्प किया जाएगा। 125 से लेकर 150, 2 लाख से लेकर 10 लाख रुपए का एक सपोर्ट किया जाएगा, फाइनेंशियली सपोर्ट किया जाएगा, ठीक है। तो ये पॉइंट तो आपको ध्यान है। तो मैंने पूरी कहानी आपको समझाई है क्या, what is the matter. Matter ये है कि इस साल जो हमारा इनोवेशन इंडेक्स आया था नीति आयोग का, उसमें आप देखें तो मेजर स्टेट में कर्नाटका टॉप पे है, महाराष्ट्र दूसरे नंबर पे है। तो महाराष्ट्र अगले साल महाराष्ट्र टारगेट है कि वो पहले नंबर पे आ जाए। फिलहाल आपका यहाँ पे रीजन भी हो जा रहा है, नॉर्थ ईस्ट और हिल स्टेट में हिमाचल प्रदेश नंबर 1 पर है, और अगर हम यूटीज और सिटीज की बात करेंगे तो दिल्ली नंबर 1 पर है। ये मैंने आपको पहले ही पढ़ाया हुआ है, आपका यहाँ पे रिवीजन भी हो गया और पूरी कहानी को आप एक, एक उसमें प्रॉपर पैकेज में बंद कर दीजिए कि क्यों महाराष्ट्र ये कर रहा है। तो एक बार नंबर देख लेते हैं, 125 से 150 स्टार्टअप, 2 लाख से 10 लाख ये फंडिंग दी जाएगी। तो ये हमारा पहला न्यूज था जहां पर हमने स्टार्टअप बूस्ट की बात की महाराष्ट्र में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब न्यूज नंबर 2 की बात करेंगे, असम की बात करेंगे, ठीक है। शुभांगी जी हमेशा की तरह हम लोगों को मोटिवेट कर रही हैं कि सेशन को लाइक कर रहे हैं, तो प्लीज गाइस लाइक कर दें सब लोग और शेयर वेयर कर दिया करो यार, मतलब है ना। तो यहाँ पे असम की बात कर रहे हैं, असम के चीफ मिनिस्टर ने अपने स्टेट में कॉलेज जाने वाले स्टूडेंट्स के लिए कुछ स्कीम लॉन्च की है। स्कीम कौन सी लॉन्च की है हम उसके बारे में बात करेंगे। तो गाइज आपका जो एग्जाम बनता है ना, उस एग्जाम में कभी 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 नहीं, मतलब आते ही है क्वेश्चन, ये स्कीम किस स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च की है, तो ऐसे भी क्वेश्चन बनते हैं, तो हमें इस तरह ध्यान देना पड़ेगा। देखिए सुनना बहुत ध्यान से। तो अभी हम क्या पढ़ रहे हैं कि सर्बानंद सोनोवाल ये असम के चीफ मिनिस्टर हैं, इन्होंने अपने स्टेट में फॉर the education purpose दो स्कीम लॉन्च की है, दो स्कीम। अब ये दो स्कीम कौन कौन सी है हमें उसका नाम ध्यान देना है बस, ठीक है। वो दो स्कीम कौन कौन सी है देखिए यहां पे, देखिए <clears throat> पहला पहला है प्रज्ञान भारती स्कीम। तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन कैसे बनेगा, प्रज्ञान भारती स्कीम किस स्टेट ने लॉन्च किया है, तो असम ने। असम ने प्रज्ञान भारती स्कीम लॉन्च की है for the which purpose, for the education. देखिए यहां पे तो under the Pragyan Bharati scheme करीब इतने कॉलेज के स्टूडेंट हैं, इनको 1500 रुपए दिए जाएंगे, three lakh twenty six thousand forty six. आपको ये नंबर याद करने की जरूरत नहीं है। तो करीब 3 लाख स्टूडेंट हैं जिनको 1500 रुपए ईच दिए जाएंगे for purchasing the text book, मतलब किताब विताब खरीदने के लिए। अच्छा, इसके अलावा while a total of 161 crore rupees was reimbursed for the free admission of the 4 lakh eligible student. इसके अलावा ऐसे जो बच्चे हैं जो मतलब प्रॉपर स्टडी नहीं कर पा रहे हैं, स्कूल फीस नहीं भर पा रहे हैं, तो उनका स्कूल भी, स्कूल फीस भी स्टेट गवर्नमेंट भरेगी।
तो प्रज्ञान भारती स्कीम में हर बच्चों को पंद्रह सौ रुपए दिए जाएंगे टेक्स्ट बुक खरीदने के लिए, और करीब चार लाख बच्चों का फीस रिम्बर्स किया जाएगा। रिम्बर्स का मतलब उन, उनका पैसा स्कूल को दिया जाएगा, मतलब उनकी फीस जो वो उन्हें स्कूल में पे करना है वो उन्हें पे नहीं करना है, गवर्नमेंट उनकी फीस पे करेगी। तो प्रज्ञान भारती स्कीम पहली स्कीम है जो आपको हमने बता दी। इसके अलावा दूसरा, the second scheme is the Bhasha Gaurav, यानी प्रज्ञान भारती और भाषा गौरव, ये दो स्कीम लॉन्च हुई है असम में। अब भाषा गौरव की बात करें, इसमें क्या बोला गया है, तो 21 Sahitya Sabha literary body with a total of 43 crore as contribution toward their corpus fund. इसका मतलब ये है, the second scheme is the Bhasha Gaurav under which the state government provided 21 Sahitya Sabha with a total of, मतलब लिटरेरी बॉडीज का मतलब क्या हुआ, साहित्य सभा बनाए जाएंगे, एक तरह से आप बोल सकते हो कि लाइक लाइब्रेरी, जहां पर प्रॉपर इवेंट होंगे हमेशा, बच्चों को यहाँ पे एजुकेशन मोटिवेशन सब कुछ दिया जाएगा। भाषा गौरव, उनको बेसिकली जो वहां की असम की भाषा है वो सिखाई जाएगी, और इसके अलावा कुछ ऐसी भाषाएं जैसे फॉर एग्जांपल इंग्लिश हम बात कर लें जो कि आगे बढ़ने के लिए जरूरी है, वो भी यहाँ पे सिखाई जाएगी। भाषा गौरव सेकंड स्कीम लॉन्च किसने किया है, असम ने लॉन्च किया है, और इसके लिए 43 करोड़ रुपीस दिए गए हैं। स्टेट, स्टेट गवर्नमेंट की न्यूज में बहुत डीप में क्वेश्चन नहीं बनेंगे, सेंट्रल गवर्नमेंट के जो भी स्कीम है उसमें डीप में क्वेश्चन बनेंगे, स्टेट गवर्नमेंट बहुत डीप में नहीं बनेंगे। तो आपको ध्यान क्या देना है कि असम गवर्नमेंट ने दो स्कीम लॉन्च की है, दोनों का नाम क्या है, एक का नाम है प्रज्ञान भारती, एक का नाम है भाषा गौरव, और ये दोनों के दोनों स्कीम एजुकेशन से जुड़े हुए हैं। ये बात याद रखिए, असम याद रखना आपको, बस इतने में पॉइंट आपका हो जाएगा, ठीक है। तो गाइस यहां पर हमने दो न्यूज की बात कर ली आपसे, मतलब एक हो गया रिपोर्ट इंडिसेस, एक हो गया अपॉइंटमेंट, एक हो गया महाराष्ट्र, एक हो गया असम। अब हम बात करेंगे आगे जाके गवर्नमेंट स्कीम्स में, और ये स्कीम आपके लिए बहुत जरूरी है, ध्यान से पढ़िएगा तभी कॉन्सेप्ट क्लियर हो पाएगा। तो गाइस अगर आपने इस बार बजट को ध्यान से सुना है तो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर ने स्मॉल कंपनीज को थोड़ी सी राहत दी है। पहले मेरी बात सुनिए, पहले मुझे बैकग्राउंड बनाने दिए इसका। गाइस जब आप स्मॉल कंपनीज में होते हो ना, तो स्मॉल कंपनीज होने के नाते आपको सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट कई तरह की सहूलियत देते हैं, जैसे कभी-कभी सब्सिडी, कभी-कभी आपके लोन का इंटरेस्ट चेक कम कर दिया जाता है, है ना, कभी-कभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपके पीएफ में कंट्रीब्यूशन कर देती है। तो central government and state government small companies को हमेशा सपोर्ट करती है। लेकिन स्मॉल कंपनी की परिभाषा क्या होनी चाहिए? हम ये बोलते हैं अगर कि स्मॉल कंपनी को हम सपोर्ट कर रहे हैं और स्मॉल कंपनी का क्राइटेरिया ही हम ऐसा रख दें कि बहुत सारी कंपनी उसमें आए ही ना, तो फिर क्या फायदा। तो हमारी एफएम ने इस बार के बजट में स्मॉल कंपनीज को काफी बड़ी राहत दी है और स्मॉल कंपनीज की डेफिनेशन को चेंज कर दिया है। डेफिनेशन क्या चेंज हुई है, आइए देखिए यहाँ पे।
तो ministry of the corporate affairs की बात करें, इन्होंने definition, definition of the small companies उसमें अमेंडमेंट कर दिया है। आइए क्या अमेंडमेंट किया उसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। अच्छा, ये जो अमेंडमेंट है ये 1 अप्रैल से लागू हो जाएगा, ये अमेंडमेंट 1 अप्रैल से लागू हो जाएगा। देखिए, the new amendment allow the non resident Indian to incorporate one person company in India. यानी कि हमारे देश में जो एनआरआई बिजनेस करने के लिए आते हैं, नॉन रेसिडेंट इंडियन, उनको वन पर्सन कंपनी में काम करने के लिए अलाउ कर दिया गया है। अब ये वन पर्सन कंपनी का मतलब क्या होता है, मैं आपको एग्जांपल देता हूं। मेरा एक दोस्त है मिर्जापुर में, वो करता क्या है, उसने अपना खुद का एक पोर्टल बनाया है, खुद का पोर्टल ई कॉमर्स का खुद का। वो दूसरी दूसरी कंपनी से सामान खरीदता है, अपना पोर्टल बनाया है और वो खुद ही सप्लाई करता है, बढ़िया क्वालिटी में, अच्छा डिस्काउंट देता है लोगों को, एफएमसीजी प्रोडक्ट की वो मतलब सेलिंग करता है। One person company, service sector में एक पर्सन भी कंपनी बना के काम कर सकता है गाइस, आपको ये पता है, है ना। जैसे अब मैं नोएडा की बात करूं, यहाँ पे हमारे अपार्टमेंट में एक बंदा है जो कि टिफिन सर्विस करता है, अकेले ही रहता है वो, टिफिन वो दिन में खाने बनाता है। तो एक पर्सन भी सर्विस सेक्टर में काम कर सकता है। तो पहले एनआरआई को यहाँ पे अलाउ नहीं किया गया था, अभी अलाउ कर दिया गया। तो वन पर्सन कंपनी में एनआरआई भी काम कर सकता है। तो एक पॉइंट हमारे सामने ही है, ठीक है। अच्छा, दूसरे पॉइंट की बात करें, सुनना बहुत ध्यान से। देखो, the notification also highlights that the paid up capital and the turnover of the small company shall not exceed respectively rupees two crore and rupees twenty crore. यानी अब ऐसी कंपनी जिनका, जिनका पेड अप कैपिटल 2 करोड़ रुपए है, ठीक, और उनका टर्नओवर, टर्नओवर जो है वो 20 करोड़ रुपए तक है, तो उन सबको स्मॉल कंपनी माना जाना, माना जाएगा। और अगर किसी कंपनी का paid up capital and turnover इसके ऊपर हो गया तो वो स्मॉल कंपनी में नहीं आएगी। पेड अप कैपिटल 2 करोड़ रुपए, टर्नओवर 20 करोड़ रुपए। अब आपके माइंड में पहला क्वेश्चन ये आएगा कि सर ये पेड अप कैपिटल का मतलब क्या होता है, पेड अप कैपिटल का मतलब क्या होता है? टर्नओवर तो हम चलो समझ रहे हैं, what is the meaning of paid up capital? Paid up, paid up जो पेड कर दिया गया, पेड अप जो पे किया गया, कौन पे कर रहा है? कैपिटल कौन पे कर रहा है? आपके पार्टनर्स। सिंपल करते हैं ना, पेड अप मतलब जो पे कर दिया गया आपको। तो पेड अप कैपिटल का मतलब बेटा ये होता है, जैसे मान लो मैं अपनी बात करता हूं, मैंने अपना कोई बिजनेस शुरू किया, मेरा मानना यह है कि 50 करोड़ रुपए में मैं बिजनेस शुरू कर सकता हूं, मेरे पास 30 करोड़ रुपए, मुझे 20 करोड़ रुपए और चाहिए, ठीक। मैंने आपसे एज ए पार्टनर 20 करोड़ रुपए ले लिए, तो आपने जो मुझे पे किया ना पार्टनरशिप वाला पैसा, उसे हम क्या बोलते हैं? Paid up capital. यहां पे 2 करोड़ रुपए का मतलब क्या हुआ? मतलब कोई स्मॉल कंपनी है, अगर वो पार्टनर बनाती है किसी को, तो उससे वो केवल 2 करोड़ रुपए ही ले सकती है, उसके ऊपर नहीं ले सकती। मेरा बिजनेस है, 5 करोड़ रुपए में चल रहा है, 3 करोड़ मैंने लगाए, 2 करोड़ आपने पे किए मुझे as a share holder, as a partner. तो पेड अप कैपिटल का मतलब हमेशा क्या होता है? पार्टनरशिप का पैसा। याद रखिएगा इस बात को। अपना पैसा नेट ओन फंड, अपना पैसा नेट ओन फंड। कई बार आप लोगों ने मेरे मुंह से ये नेट ओन फंड सुना होगा। पेड अप जो पैसा बाहर से पार्टनर्स लगाते हैं। क्लियर गाइस?
सर एक बार कैलेंडर शेयर कीजिए। साक्षी जी मतलब कि अभी तो क्लास चल रही है हमारी बेटा, क्लास बंद करके कैलेंडर शेयर नहीं कर पाएंगे ना, तो आप एक काम करें, हमारा वीडियो है bank ladder पे, तो ये क्लास खत्म होने के बाद वो देख लीजिएगा, कैलेंडर आपको मालूम चल जाएगा। लेकिन आप ये कौन से कैलेंडर की बात करिए, एग्जाम के? मेरे ख्याल से एग्जाम की बात कर रही होंगी यहाँ पे, है ना। दोस्तों पेड अप कैपिटल 2 करोड़, टर्नओवर 20 करोड़, तभी आपको स्मॉल कंपनी माना जाएगा, याद रखिएगा मेरी बात। क्लियर है गाइस? तो एक पॉइंट हमने आपको ये बता दिया, ठीक है। चलिए इसके पहले क्या नियम था, तो लास्ट टाइम 2018 में कंपनी एक्ट में अमेंडमेंट करके ये कह दिया गया था कि भाई स्मॉल कंपनी का मतलब आपका 10 करोड़ रुपीस होना चाहिए पेड अप कैपिटल और 100 करोड़ रुपीस टर्नओवर। ये बहुत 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 ज्यादा था, 10 करोड़ और 100 करोड़ पहले था, अब कितना हो गया 2 करोड़ और 20 करोड़। तो ये भी ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलिए तो ये पॉइंट हमने आपको बता दिया, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की, कौन कौन से पॉइंट हमारे पास है। चलिए गवर्नमेंट स्कीम में एक टफ पॉइंट हमने कंप्लीट कर लिया, अब दूसरे टफ पॉइंट की बात करते हैं गाइस। तो आपको पता है जैसे अभी हम लोगों ने बजट पे क्लास ली तो बजट पर बहुत सारी बातें हुई। एक पॉइंट है जो मैं और बोलना चाहूंगा, तो इस बार के बजट में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का थोड़ा सा फोकस आत्मनिर्भर भारत की तरफ भी है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ऐसे बहुत सारे चीजों पर कस्टम ड्यूटी बढ़ा दी है, इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ा दी है, ताकि वो हमारे देश में इंपोर्ट कम हो, और इंपोर्ट कम होने का मतलब इंपोर्ट महंगा हो जाएगा ना। जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपसे कह रही है कि तुम इंपोर्ट करोगे तो ज्यादा टैक्स देना पड़ेगा, तो तुम इंपोर्ट क्यों करोगे, तुम देश में ही बनाओगे उसे, है ना। तो इसी क्रम में क्या हुआ है, जैसे इलेक्ट्रॉनिक सामान की बात करें, इलेक्ट्रॉनिक सामान की बात कर लें, या फिर हम बात कर लेते हैं फॉर एग्जाम्पल गाइस, नहीं हम सोलर प्ले, प्लेट पर खरीदते हैं पैनल, उन सब पर भी कस्टम ड्यूटी बढ़ा दी गई। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया चाहती है ये सब देश में बने हमारे, इसीलिए power ministry to launch the manufacturing programme for the critical equipment. तो पावर मिनिस्ट्री ने मैन्युफैक्चरिंग प्रोग्राम लॉन्च किया है फॉर द क्रिटिकल इक्विपमेंट, मतलब पावर सेक्टर के इक्विपमेंट जो अभी तक हम इंपोर्ट करते थे, गवर्नमेंट चाहती है वो इंडिया में बने, इंडिया में बने, इंडिया में टेस्टिंग हो, मतलब मेक फॉर इंडिया। फिर समझ लो, पावर मिनिस्ट्री ने एक मैन्युफैक्चरिंग प्रोग्राम लॉन्च किया है for the critical equipment manufacturing. आइए क्या मतलब है, धीरे धीरे हमारा ये पॉइंट क्लियर हो जाएगा। देखिए ध्यान से देखिएगा guys, a domestic manufacturing program for critical power and renewable energy equipment will be launched by the Ministry of Power in the financial year. ठीक है, ये जो हमारा फाइनेंशियल ईयर मतलब बेसिकली अभी शुरू हो रहा है, तो उसमें ये लॉन्च हो जाएगा manufacturing programme for the critical power and renewable energy. ध्यान दो बेटा, मतलब इलेक्ट्रिसिटी जो हम प्रोड्यूस करते हैं, पावर जो हम प्रोड्यूस करते हैं, उसके critical equipment as well as renewable energy के क्रिटिकल इक्विपमेंट जो हम इंपोर्ट करते हैं वो देश में बनाए जाएंगे, उसके लिए स्कीम आ रही है। अब स्कीम में कौन कौन से पॉइंट हैं वो देखिएगा, सुनिए।
इस प्रोग्राम में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मतलब मिनिस्ट्री ऑफ पावर जो है वो 1500 करोड़ रुपए खर्च करेगी। मिनिस्ट्री ऑफ पावर 1500, अच्छा who is the power ministry, who have the ministry of power, ministry of power, who have the ministry of power, मतलब कि uh, कौन है जिनके पास मिनिस्ट्री है पावर की, और एज वेल एज वो हमारे देश के रिन्यूएबल एनर्जी मिनिस्टर भी हैं, इंडिपेंडेंट चार्ज है। कौन है जरा नाम मुझे बताइएगा, ठीक है। चलो, तो 1500 करोड़ रुपए दिए जाएंगे स्कीम में, एक point. It would be the 3 manufacturing zones per year, और हमारे देश में हर साल 3 मैन्युफैक्चरिंग जोन भी खोले जाएंगे। गाइस पूरा न्यूज एक बार समझ लो, हम किसकी बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं कि हमारे देश में अभी तक जो क्रिटिकल इक्विपमेंट है पावर के या रिन्यूएबल एनर्जी के जो हम इंपोर्ट करते थे वो देश में बनाया जाएगा। इसके लिए एक स्कीम लॉन्च की जाएगी जिसमें 1500 करोड़ रुपए मिनिस्ट्री ऑफ पावर देगी हमें, और हमारे देश में हर साल तीन तीन जोन बनाए जाएंगे मैन्युफैक्चरिंग के, ठीक है, तीन तीन जोन। आर के सिंह है, अच्छा वेरी गुड, बहुत बढ़िया। चलिए अच्छा आगे बढ़े। अब देखिए, अब ये 3 जोन कैसे बनाए जाएंगे? कोस्टल, लैंडलॉक एंड हिली, मतलब ऐसे शहर या ऐसे एरिया जो कोस्टल एरियाज में है, मतलब जहां पे समुद्र समुद्र है। लैंडलॉक का मतलब चारों तरफ से घिरा हुआ, और हिली का मतलब समझ गए होंगे आप लोग। तो हर साल हम क्या करेंगे, तीन तीन जगहों पर ये जोन बनाएंगे, मैन्युफैक्चरिंग के जोन बनाएंगे। सुनो, इन तीनों जोन को 500 करोड़ रुपए दिए जाएंगे, क्योंकि क्योंकि क्या था, 1500 करोड़ रुपए स्कीम है, स्कीम का कॉस्ट है। तो हमारे देश में कोस्टल एरियाज में, लैंडलॉक एरियाज में और हिली स्टेट में, तीनों जगह पे मैन्युफैक्चरिंग हब बनाया जाएगा और इन हब को 500-500 करोड़ रुपए दिए जाएंगे। ध्यान से सुनो, ठीक है, आगे देखो अब क्या बोला गया है। अब जो ये पावर के इक्विपमेंट बनाए जाएंगे उनकी टेस्टिंग होनी चाहिए ना, तो उनकी टेस्टिंग के लिए सेंट्रल पावर रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये बहुत डीप में हालांकि चले गए लेकिन फिर भी सेंट्रल पावर रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है वो फैसिलिटी लगाएगा कि मतलब आपने क्या किया, आपने कोई चीज बनाई तो उसकी टेस्टिंग कौन करेगा, उसकी टेस्टिंग करेगा सेंट्रल पावर रिसर्च इंस्टीट्यूट, ठीक। और यही सेम चीज अगर हम बात करें रिन्यूएबल इक्विपमेंट की, अगर आपने कोई रिन्यूएबल एनर्जी इक्विपमेंट बनाया तो उसकी टेस्टिंग कौन करेगा, National Institute of the Solar Energy and National Institute of the Wind Energy, ये लोग करेंगे, ठीक है। तो ये हम काफी डीप में जाके आपको बता रहे हैं कि भाई इक्विपमेंट बनेगा, कितना फंड एलोकेट किया जाएगा, कहां कहां ये बनेगा, उसके बाद इसकी टेस्टिंग कौन करेगा, सारी इंफॉर्मेशन हमने आपको दे दी। ध्यान से गाइस पूरी न्यूज एक बार PDF से आप रिवीजन कर लेंगे तो आपको और भी ये क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो गाइस ये न्यूज क्लियर है, अगर क्लियर हो प्लस वन कर देना, ठीक है। निष्ठा बोल रही है प्लस ग्यारह, अच्छा ये अभी तक का बता रही है पूरा कि कौन कौन सी न्यूज क्लियर हो चुके हैं हमारे। गाइस देख लो एक बार फिर से न्यूज देख लो एक बार, हम क्या बात कर रहे हैं, पूरे कॉन्सेप्ट को समझो। अभी तक हम लोग जो इलेक्ट्रॉनिक मतलब इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट या रिन्यूएबल एनर्जी इक्विपमेंट परचेस करते थे, इंपोर्ट करते थे, अब वो देश में बनाए जाएंगे। तीन जगह बनाए जाएंगे और तीन जगह के लिए पांच पांच सौ करोड़ रुपए दिए जाएंगे, मतलब पंद्रह सौ करोड़ रुपए। और ये जो बनाए जाएंगे कोस्टल एरियाज में, लैंडलॉक एंड हिली, पांच सौ करोड़ रुपए। और इनके चेकिंग के लिए सेंट्रल पावर रिसर्च इंस्टीट्यूट और national institute of the solar energy and national institute of the wind energy checking करेंगे, ठीक है। तो सारी इंफॉर्मेशन हमको यहां पे मिल गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस, अब बात करेंगे इंटरनेशनल न्यूज की। और इंटरनेशनल न्यूज में अगर हम बात करेंगे तो जैसे हमारे पिताजी हमसे क्या कहते थे कि तुम मार खाए बिना नहीं मानोगे, तुम मार खाए बिना नहीं मानोगे। माता जी हमारी आज भी कहती हैं तुम बह गए हो, मतलब अभी तुम बह गए हो, तुम ऐसे कंट्रोल में नहीं आओगे, तुम्हारे साथ साम दाम दंड भेद करना पड़ेगा। वही हाल है श्रीलंका का। तो श्रीलंका की बात करें तो श्रीलंका ने, श्रीलंका ने हमारे साथ और जापान के साथ एक पैक्ट साइन किया था। श्रीलंका का एक, एक पोर्ट था कोलंबो पोर्ट, उसको जापान और इंडिया मिलकर डेवलप कर रहे थे, लेकिन श्रीलंका ने अब इस कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर दिया और श्रीलंका बोला हम खुद इसे बनाएंगे। देखिए, Sri Lanka back out of the pact with the India Japan on the terminal at Colombo port. आइए पूरी इंफॉर्मेशन आपको दिखाते हैं कौन कौन से पॉइंट हमारे पास है। गाइस देखिए, Sri Lanka has backed out of an agreement with India and Japan to develop the East Container Terminal at the Colombo port. अच्छा, अब कोलंबो पोर्ट तो आप याद कर लोगे, लेकिन आपको ये भी देखना पड़ेगा, आजकल आपके एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन बन रहे हैं, कोलंबो पोर्ट तो वो एग्जाम को पता आप याद कर लोगे, लेकिन कोलंबो पोर्ट में, कोलंबो पोर्ट पहले से बना हुआ है, तो जो एक्सपेंशन हम कर रहे थे ईस्ट कंटेनर टर्मिनल, वो आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये जो कॉन्ट्रैक्ट था वो श्रीलंका ने कैंसिल कर दिया, कोलंबो पोर्ट का ईस्ट कंटेनर टर्मिनल, और ये भारत के लिए बहुत बहुत बड़ा झटका है। कैसे, मैं आपको दिखाता हूं ना, ठीक है। तो आइए कौन कौन से पॉइंट है वो आपको हम दिखाते हैं। जीके शर्मा बोला सर ये कंफर्म नहीं है। जीके शर्मा जी देखिए, अगर बात करें तो हम लोग, वैसे एक न्यूज आई थी यहाँ पर कि ईरान ने चाबहार पोर्ट का भी डील कैंसिल कर दिया, लेकिन बाद में वो हो गया। तो एक्चुअली न्यूज तो कंफर्म है, न्यूज कंफर्म है। अब ये होगा कि जो हमारी गवर्नमेंट प्रेशर देगी ना, तब ये एक दो दिन के बाद चाहे तो विड्रॉ कर सकते हैं, जैसा ईरान में हुआ हमारे साथ, है ना। तो अभी रुकिए, जो न्यूज आई है वो तो हमें पढ़ाना ही है। चलिए अब देखिए यहाँ पे, According to the tripartite agreement of May 2019, Sri Lanka, Japan और इंडिया, है ना, were to jointly develop the strategic terminal with the Sri Lanka to Port Authority holding 50। तो मतलब ये जो, ये जो हम बना रहे थे ईस्ट टर्मिनल, इसमें इक्यावन परसेंट शेयर श्रीलंका का था और उनचास परसेंट शेयर इंडिया और जापान का था। ये जियोपॉलिटिक्स है भाई। चाइना ने बोला होगा कि भाई तुम ये कर लो, हम तुम्हें ये देंगे, अब इंडिया काउंटर करेगा, अगर तुमने नहीं किया समझे रहना, चलो चाइना ये दे रहा तुमको हम ये देंगे। और ऐसे ही लोग मारे भी जाते हैं बहुत। आप लोग की पर्सनल लाइफ में होता होगा ना, आपका कोई दुश्मन होगा, एक बिचौलिया होगा, है ना, आपको उससे काम निकलवाना है, आप पहले प्यार करते हो, पुचकारते हो, फिर आप भी मारते हो, वो भी मारता है उसे, है ना। तो वही सेम चीज है। देखिए आगे बढ़ते हैं।
तो कौन कौन से पॉइंट की हम बात कर रहे थे, ठीक है। तो ये जो, ये जो पूरा पोर्ट का जो बिजनेस था, इक्यावन परसेंट श्रीलंका के पास, उनचास परसेंट इंडिया और जापान आपस में डिस्ट्रीब्यूट करने वाले थे। ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है गाइस, देखिए आप लोग समझिए, जब ये, ये बाई शिप जो ट्रांसपोर्टेशन होता है ना, तो ये देखो ये इंडिया खत्म हो रहा है, ये श्रीलंका खत्म हो रहा है, ठीक है। तो ये जो एरिया आप देख रहे हैं बीच का, यहां से शिप जा नहीं पाती है because यहां पे भगवान राम का सेतु है, राम सेतु आपको मालूम ही है। तो यहां पानी बड़ा छिछला है, तो बड़े बड़े शिप यहां से जा नहीं पाते, तो वो पूरा घूम कर जाते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल कांग्रेस गवर्नमेंट में एक चीज हुई थी, ये सेतु तोड़ने की बात हुई थी ताकि ट्रांस वो मतलब ट्रांस ये जो प्रॉपर जो शिप है वो जा सके, लेकिन बाद में मतलब इसके विरोध के बाद ये हुआ नहीं, तो अभी भी शिप को पूरा घूम के यहाँ पे आना पड़ता है। तो अगर इंडिया यहां पर अपना पोर्ट बना देता तो इंडिया का डोमिनेंस पूरा इस एरिया में होता, तो जो भी जाता हमारे सामने से वो अपनी गर्दन झुका के जाता, हमारे पास काफी स्ट्रेटेजिक हमको पावर मिल जाती, लेकिन श्रीलंका ने इसमें गेम खेल दिया, तो अब क्या किया जाए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये न्यूज हमारे पास थी, आगे बढ़ेंगे। अब बात करेंगे इंडिया फर्स्ट न्यूज की, मतलब भारत में क्या पहली बार होने वाला है। तो India gets its first centre for wetland conservation and management in Chennai. तो भारत को उसका पहला सेंटर मिल गया है for the wetland conservation and the management. कहां पर? चेन्नई में। कहां पर? चेन्नई में। It is very very important news. सुनिए गाइस, आप लोगों ने रैमसर कन्वेंशन सुना है ना? रैमसर कन्वेंशन का पचासवां साल होने जा रहा है और इस मौके पर इंडिया ने चेन्नई में अपना wetland conservation and management centre open कर दिया चेन्नई में, ठीक है। गाइस आपको पता है कि हमारे देश में 42 रैमसर साइट्स हैं। रैमसर साइट का मतलब होता है अ साइट जो कि इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस में आ जाता है, मतलब ऐसे कोई आ, लेक, झीलें या कोई नदी या कोई पानी का सोर्स जो जो धीरे धीरे डेंजर में आ रहा है, उसको बचाने के लिए, कंजर्व करने के लिए हम रैमसर साइट घोषित करते हैं। रैमसर कन्वेंशन का 50 साल होने जा रहा है। आइए पूरी इंफॉर्मेशन दिखाते हैं आपको। देखिए गाइस यहाँ पे तो a dedicated centre for wetland conservation. मेरे ख्याल से यहाँ पे हर एक बच्चा, हर एक बच्ची वेटलैंड के बारे में समझते हैं आप लोग। वेटलैंड कंजर्वेशन एंड मैनेजमेंट ये हम कहां पे खोल रहे हैं? ये हम चेन्नई में खोल रहे हैं। कहां पे? Has been establish in the national centre for the sustainable coastal management. मतलब ये पहले से एक बिल्डिंग है, एक पहले से ऑफिस है, उसमें हम लोग क्या कर रहे हैं? उसमें हम लोग wetland conservation and management centre खोल रहे हैं चेन्नई में। याद रखिएगा, इसका मेन ऑब्जेक्टिव होगा कि जो हमारे रैमसर साइट्स हैं उनको कंजर्व करना बेसिकली। देखिए एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन, तो India has a total of 42 sites. बयालीसवां कौन सा था? बयालीसवां कौन सा था? कमेंट करिएगा मुझे, है ना। तो ये international importance of the Ramsar site आपको मालूम ही है। अच्छा, फरवरी दो mark the fiftieth anniversary of the signing of the Ramsar convention, जो कि रैमसर कहां पर? ईरान में हुआ था 1971 में। ये इस तरह की इंफॉर्मेशन आपके सामने देख लीजिएगा।
प्रीति बोल रही है इकतालीस था ना, प्रीति जी बयालीस भी हो चुका है। कभी कभी ऐसा होता है कि मतलब चीजें बढ़ जाती हैं तो वो हमें याद ही करना पड़ेगा बेटा, है ना। तो इंडिया के पास 42 रैमसर साइट्स हैं। 42 कौन सा था? तसोकत। वैभव जी ये नाम थोड़ा सा अच्छा नहीं है, बताओ जी। हाँ सोकर, सोकर ये ले, सोकर लेक जो कि हमारा लद्दाख में था बेसिकली, ये बयालीसवां था, याद रखिएगा। तो गाइस ये न्यूज क्लियर है हमारी। पहला centre for wetland conservation and management कहां पे? चेन्नई में। और ये क्यों हमने ओपन किया 2 फरवरी को, रैमसर कन्वेंशन का 50वीं एनिवर्सरी, that's why. तो एक पॉइंट हमारा ये हो गया, ये हो गया पहला सेंटर। चलिए दूसरे न्यूज की बात करते हैं। तो भारत का पहला amputee clinic launch in the Chandigarh. तो भारत का पहला एम्प्यूटी क्लिनिक जो है वो चंडीगढ़ में लॉन्च हुआ है। What is the meaning of amputee? Guys आपको शायद ये पता है कि नहीं, मुझे नहीं मालूम। मैंने अपना career as a medical rep से शुरू किया था। वो जो नहीं डॉक्टर के यहाँ अपना बैग लेके आते रहते हैं, थोड़े से स्मार्ट टाइप के लोग होते हैं, बात करते हैं इंग्लिश में, दवाइयां बेचते हैं। तो ये तो दिक्कत क्या थी मेरे साथ कि मैं इंग्लिश बोल नहीं पाता था हालांकि, <laughs> है ना। तो, तो ये एम्प्यूटी का मतलब समझिएगा गाइस, आपने सुना भी होगा, बहुत लोग अपने नी का ऑपरेशन कराते हैं। तो नी के ऑपरेशन में जो वो नहीं हमारा एक पार्ट होता है जिसे हम लोग जो गोल गोल होता है वो निकाल दिया जाता है, because friction की वजह से हमारा लेग काम नहीं करता। और अगर वो निकाल दिया गया ना तो आपकी लाइफ बद से बदतर हो जाती है, ना आप चल पाओगे ठीक से, ना आप बैठ पाओगे। इवन पाकिस्तान एंड यूएस में as a as a penalty, as a सजा, ये नियम है, अच्छे भले इंसान का घुटना निकाल लो। तो एम्प्यूटी हम वो बात कर रहे थे। तो ऐसे लोग को सपोर्ट करने के लिए चंडीगढ़ में भारत का पहला एम्प्यूटी क्लिनिक खोला गया है, देख लीजिएगा, ठीक है। तो गाइज यहां पर हम बात करें पीजीआई का मतलब जानते हैं आप लोग, पोस्ट ग्रेजुएट इंस्टीट्यूट, है ना। तो जो पीजीआई है चंडीगढ़ में, वहां पर भारत का पहला पीजीआई एम्प्यूटी क्लिनिक खोला गया है। ये पहला एम्प्यूटी क्लिनिक है, ध्यान दीजिएगा। कॉन्सेप्ट मैंने आपको बता दिया कि क्या इसका मतलब होता है, मेरे ख्याल से आपको याद रहेगा। Chandigarh is the second news हमारी, ठीक है, ये देख लीजिएगा। आगे बढ़ेगा इस, तो इसका इनॉग्रेशन पीजीआई जो था चंडीगढ़ का, उसके डायरेक्टर प्रोफेसर जगत राम जी ने किया था। हालांकि ये बहुत इतनी इंपॉर्टेंट न्यूज नहीं है, तो आपको चाहे तो इतने डीप में मत जाइएगा, आप नहीं पढ़ना है आपको, केवल भावनाओं को समझना है। चंडीगढ़, ठीक है। चलिए, तो दो न्यूज हमने कवर कर ली, भारत में पहला क्या हुआ। तीसरा न्यूज नंबर 3, केरला में Kerala first human milk bank to be open. तो केरला में पहला ह्यूमन मिल्क बैंक ओपन हुआ है। कभी कभी ऐसा होता है गाइस कि कुछ छोटे बच्चे ऐसे होते हैं जिनकी जिनके जन्म के टाइम पर उनकी माता इस दुनिया में नहीं रही, या उनकी माता सीरियस कंडीशन में चली गई हैं, वो अपने बच्चे को फीडिंग करा नहीं सकती हैं, दैट तो that situation काफी खराब होती है और कई सारे बच्चे मर जाते हैं। तो हमने निर्णय लिया था कि हम अपने पूरे देश में ह्यूमन मिल्क बैंक बनाएंगे। तो केरला का पहला ह्यूमन मिल्क बैंक ये कहां पे बना है? ये बना है आपका एर्नाकुलम डिस्ट्रिक्ट में। देखिए यहाँ पे गाइस, केरला का पहला ह्यूमन मिल्क बैंक की बात करना, ठीक है। तो ये जो है ये एर्नाकुलम एक जगह है, वहां पे शहर है, उसके सरकारी हॉस्पिटल में ये सेंटर बनाया गया है, ठीक है। इसमें ह्यूमन मिल्क को छह महीने के लिए सेव किया जा सकता है। इससे बहुत बड़ी तादाद में ऐसे बच्चे जो कि मतलब lack of the, lack of the mother's milk मर जाते हैं, तो उनको हम बचा सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो सिक्स मंथ की बात करें तो आपको ध्यान क्या देना है, केरला का पहला ह्यूमन मिल्क की हम बात कर रहे हैं सेंटर कहां पर, एर्नाकुलम, कहां पे, केरला में, वहां पर ये बना है, ठीक है। इतना ही पढ़ना है आपको बस, ठीक है। तो एक पॉइंट हमारा ये हो गया। आगे बढ़े, न्यूज नंबर फोर की बात करते हैं। तो Andaman and Nicobar island become the first UT to be free of the COVID nineteen. तो अंडमान निकोबार जो आइलैंड है वो हमारे देश का पहला यूटी बन गया है जहां पर एक भी केस कोविड नाइनटीन के नहीं है। कोई अब क्वेश्चन ये है कि अंडमान निकोबार की पॉपुलेशन कितनी है। फिलहाल हमें पॉजिटिव बातों पर ध्यान देना चाहिए। देखिए यहाँ पे, तो Andaman Nicobar island has become the first UT of India to be officially declared free from the coronavirus infection as the active cases of the virus in the UT has fallen to zero. यानी अंडमान निकोबार में अब एक भी कोविड नाइनटीन का एक्टिव केस नहीं है और ये पहला यूटी बन गया जिसपे जिसे हम लोग कोविड नाइनटीन फ्री बोल रहे हैं, ठीक है। ये पॉइंट आपके सामने। तो भारत ने पहले चार क्या, तो एक हमने क्या बात की, एक हमने वेटलैंड कन्वेंशन सेंटर की बात की कहां पर, चेन्नई में, है ना। एक हमने क्या बात की, भारत का पहला इम्प्यूटी क्लिनिक चंडीगढ़ में। एक हमने क्या बात किया, केरला का पहला ह्यूमन मिल्क बैंक कहां पे, एर्नाकुलम। और एक हम ये बात कर रहे हैं। तो चार पॉइंट की बात हमने यहाँ पे कर ली, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं स्पोर्ट्स की। तो गाइस कुछ दिन पहले की बात है, मैंने आपको इंफॉर्मेशन दी थी कि ICC ICC men's player of the month एक अवार्ड लेके आ रहा है और आईसीसी ने मंथ की बात करें तो तीन खिलाड़ियों को नॉमिनेट भी कर दिया इसके लिए, ऋषभ पंत, जो रूट और ये तीसरे जो है वो आयरलैंड के हैं, इनका नाम मैं आपको आगे बताऊंगा। देखिए यहाँ पे गाइस, तो India wicket keeper batsman Rishabh Pant has been nominated for the ICC Men's Player of the Month along with the England skipper Joe Root and Ireland के पॉल स्टर्लिंग। एक बात समझिएगा, ये पहली बार हो रहा है, पहली बार है, इंपॉर्टेंट रहेगा एग्जाम के लिए, इसकी सारी न्यूज हमें कवर करनी पड़ेगी। तीन लोग को नॉमिनेट किया गया है, तो तीन प्लेयर कौन है वो आप, उनके नाम हमने आपको बता दिए यहाँ पे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, स्पोर्ट्स पे न्यूज नंबर टू की बात करते हैं। तो former pacer Merv Hughes inducted into Australian cricket hall of fame. तो हॉल ऑफ फेम का मतलब गाइस क्या होता है, मतलब कि जो हमारे देश के सम्मानित क्रिकेटर्स होते हैं उनको प्रॉपर सम्मान देने के लिए हम एक क्लब बनाते हैं जिसमें हम पुराने ओल्ड खिलाड़ी को मतलब इसमें रखते हैं। तो फॉर्मर पेसर मर्व ह्यूज की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट ने इन्हें हॉल ऑफ फेम में शामिल कर लिया है, ठीक है। तो फॉर्मर राइट आर्म फास्ट, ये सब पूछा नहीं जाएगा आपसे, ये बॉलर थे केवल फास्ट, याद रखिएगा, मर्व ह्यूज, इनको ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट ने अपने हॉल ऑफ फेम में शामिल कर लिया। तो नाम बस आपको ध्यान देना है और कुछ इसमें पढ़ने की जरूरत नहीं। स्पोर्ट्स की हम बात कर रहे थे फिलहाल, तो दो पॉइंट हमने आपको बताए, ठीक है। चलिए ये इनके रिकॉर्ड्स आपको याद करने की जरूरत नहीं है। आगे बढ़ते हैं गाइस, अब बात करेंगे नेशनल न्यूज पर, है ना। तो गाइस कल आपको पता है कि एरो इंडिया जो है वो शुरू हो चुका है बेंगलोर में, है ना। तो एरो इंडिया पर न्यूज हम कवर करेंगे जब ये खत्म हो जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी एरो इंडिया कौन सा एडिशन है, थीम कौन सी है, एप्लीकेशन कौन सा लॉन्च हुआ, हम कई बार बात कर चुके हैं। तो ये खत्म होते ही हम उसे कवर कर लेंगे एरो इंडिया को, ठीक है। तो वहां पर जो कॉन्ट्रैक्ट साइन होना था वो साइन हो चुका है, और एचएएल को हमने एटी थ्री, एटी थ्री जो हमारे लाइट, लाइट एयरक्राफ्ट हैं तेजस, उसको बनाने का कॉन्ट्रैक्ट भी दे दिया है 48,000 करोड़ रुपीस में। अब एचएएल, भाई एचएएल को इतने सारे जहाज बनाने हैं तो एचएएल को अपनी प्रोडक्शन कैपेबिलिटी बढ़ानी पड़ेगी। तो new production plant inaugurated at HAL, इसका इनॉग्रेशन किसने किया? राजनाथ सिंह जी ने किया, ठीक है। तो राजनाथ सिंह जी ने एचएएल में एक नया प्रोडक्शन यूनिट लॉन्च किया है जहां पर लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट मतलब तेजस बनाए जाएंगे, ठीक है। एचएएल की बात यहां पर हम कर रहे हैं गाइस। अच्छा देखिए, अब ये एचएएल के कौन से कैंपस बेंगलुरु में ये बनाया जाएगा। तो बस ये पॉइंट आपको ध्यान देना था। आपके एग्जाम में क्वेश्चन इस तरह घुमाएगा कि भाई एचएएल का नया कैंपस बना है, कहां बना है? तो बेंगलोर में ही बना है। एचएएल का वैसे भी हेडक्वार्टर बेंगलोर में ही है, तो ध्यान दीजिएगा इस पॉइंट को, ठीक है। चलिए, तो इस प्लांट से क्या होगा, जो तेजस का प्रोडक्शन है वो डबल स्पीड से हो जाएगा। ये तो इस पूरी न्यूज में एग्जैक्टली में केवल एक पॉइंट आपको ध्यान देना था जहां से क्वेश्चन बन सकते थे। भाई इनॉग्रेशन कौन करेगा? तो डिफेंस मिनिस्टर करेंगे, वो हमको मालूम है। लेकिन ये प्लांट कहां पर बना? तो ये बेंगलोर में बना, ठीक है। तो ये पॉइंट हमारे सामने। तो मैंने आपको बताया गाइस कि एचएएल को वैसे भी 48,000 करोड़ रुपीस का कॉन्ट्रैक्ट मिला हुआ है फॉर the 83 Tejas plane के लिए, तो ये आपको पहले ही मालूम है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेशनल न्यूज में न्यूज नंबर 2 की बात करेंगे तो हमारी हेल्थ मिनिस्ट्री ने बड़ी अच्छी खबर दी। इन्होंने बताया कि India become the fastest country to reach 4 million COVID nineteen vaccination mark, मतलब कि 4 मिलियन लोगों को वैक्सीन देने में जितने दिन लगाए गए हैं उसमें इंडिया सबसे तेजी से 4 मिलियन लोगों को कोविड नाइनटीन वैक्सीन लगवा चुका है। आप में से किसी ने लगाया कि नहीं लगाया कोविड नाइनटीन वैक्सीन? लगवा लो भैया लोग, सब लोग, ठीक है। देखिए गाइस यहाँ पे The Ministry of the Health and the Family Welfare announced that the India has become the fastest country to achieve the 4 million COVID-19 vaccination mark in just 18 days. 18 दिन में इंडिया ने ये पूरा कारनामा कर लिया है, 4 मिलियन लोगों को वैक्सीन लगा दी है। एक बार चार्ट देख लीजिए, तो इंडिया ने 18 दिन में, यूएसए ने 20 दिन में, इजराइल ने और यूके ने 39, 39 डेज लिए। मतलब देख लीजिए आप लोग, इंडिया को हमेशा आप लोग क्या सोचते हो? हम्म, तो ये भी पॉइंट आपके सामने है। नहीं लगवाया है? अच्छा अच्छा, कोई बात नहीं, लगवा लीजिएगा, लगवा लीजिएगा। आगे बढ़े, नेशनल न्यूज में न्यूज नंबर 3 की बात करेंगे तो हुबली, हुबली में 3 विद्यार्थी हैं, इनके कॉलेज का नाम मैं आपको आगे बताऊंगा। इन्होंने एक माया नाम का रोबोट बनाया है जो बैंक में काम करेगी। माया एग्जैक्टली में क्या होगा, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड रोबोट है, ये आपके चेहरे को पहचान लेगी डेटाबेस के साथ, और जब आप इसे कुछ बोलोगे तो यहां पर देखो, यहां पे स्क्रीन लगी हुई है, तो ये आपको स्क्रीन में ऑटोमेटिकली टाइप करके आपके आंसर देगी माया। आइए पूरी इंफॉर्मेशन देखिए यहाँ पे।
Engineering college student in the Hubli Karnataka, इन्होंने माया नाम का रोबोट बनाया है और ये रोबोट इस तरह बनाया गया है कि ये बैंकों में काम कर सकता है, ठीक है, और ये कई तरह की रीजनल लैंग्वेजेस भी बोल सकता है। बोलने का मतलब क्या होगा, वो मुंह से नहीं बोलेंगे, वो स्क्रीन पर आपको दिखेगा। देखिए अब ये देख लीजिएगा, तो किस कॉलेज के बच्चों ने ये बनाया है, तो KLE technological university, इसके तीन विद्यार्थी हैं जिन्होंने ये माया रोबोट बनाया है। आठ महीने लगे हैं, पांच लाख का इस पे खर्च आया है, तो ये पांच लाख रुपए खर्च आया है, वो देख लीजिएगा। रोबोट माया नाम है, बैंकों में काम करने के लिए इसको बनाया गया। एक पॉइंट हमारे सामने है। <laughs> ये लोग, मुझे मालूम था ये लोग हमारे वैकेंसी को खा रहेंगे। शुभम जी, 2013 में पहली बार आईसीआईसीआई बैंक ने अपने ब्रांच में रोबोट डिप्लॉय किया हुआ था 2013 में। ये आज की बात नहीं है, परेशान मत होइए, फोकस रखिए केवल। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस, अब बात करेंगे थोड़ी स्टैटिक न्यूज की। तो न्यूज नंबर वन से हमारे पास क्या क्या पॉइंट हमको मिल सकता है। पहला, भैया हेडक्वार्टर कहाँ पे है इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट का, कहाँ पे, लंदन में है, पहली न्यूज हमारी। इसके अलावा गाइस कुछ इंफॉर्मेशन भी हमने आपको अलग से दी है, जैसे इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट ने इसके पहले Asia Pacific personalised health index launch किया था, जिसमें इंडिया को दसवीं रैंक मिली थी, याद करिए, है ना। India rank 86 among the 98 countries in the Lowy Institute COVID-19 response index. New Zealand ने इसमें टॉप किया था, याद है, मैंने पढ़ाया है, ठीक। India secure 86 rank in the corruption perception index, New Zealand and Denmark top. पहले न्यूज की बात कर रहे हैं। India rank seventh in the global climate risk index and Mozambique top किया इसमें। रिवीजन के पॉइंट हैं, India rank 85 in the Henley passport index, Japan tops, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट हमने आपको रिवीजन करवाए पहले भी, एक बार और देख लीजिएगा। रॉक माइकल भाई कहां थे तुम? तुम कैसे बरसात की तरह हो जो बौछार की तरह बन के आते हो फिर गायब हो जाते हो, हाँ? या ये भैया बोलो तुम बरसात में एक इंद्रधनुष की तरह हो जो सात रंग दिखा के गायब हो जाते हो, क्यों भाई? डेली आया करो क्लास में। चलिए नेक्स्ट न्यूज, न्यूज नंबर टू, जहां पर हमने अमेज़न की बात की थी। तो अमेज़न की बात करें तो अमेज़न का हेडक्वार्टर कहां पे है? सीएटल में है। इसके सीईओ डेजिग्नेट कौन हो गए हैं? एंडी जेसी हो गए हैं। राइट now अभी सीईओ कौन है? जेफ बेजोस जी हैं। और अमेज़न के senior vice president and CFO कौन है? तो ब्रायन ओस, ओलास वेस, ओला, ओल्साविस्की हैं, ठीक है, ये देख लीजिएगा, ठीक है। वो सब ई आई यू ने नहीं निकाला है बेटा, ई आई यू पे नाम लिखा था ना हमारा, एक बार आप PDF को देख लीजिएगा तो उसमें क्लियर हो जाएगा। ई आई यू का केवल ए है इंफॉर्मेशन और ये ई का हेडक्वार्टर है, ये सब अलग से इंफॉर्मेशन है। ये लोबी ने निकाला है, मैंने पढ़ाया तो आपको, है ना, तो देख लीजिए पूरा मैंने पढ़ाया, पांच छह दिन पहले की बात है।
ठीक है, तो ये गाइस हमारा हो गया अमेज़न के बारे में। एक पॉइंट और गाइस, कुछ दिन पहले की बात है, ministry of the electronics and the information technology ने एक अनाउंसमेंट किया था कि establishment of the quantum computing application lab in partnership with the Amazon web service. ये पॉइंट ध्यान दीजिएगा, ये रिवीजन मैं आपको करवा रहा हूं, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारे लिए, ठीक है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। तीसरा न्यूज महाराष्ट्र को लेकर था। तो महाराष्ट्र के नेशनल पार्क हम कैसे याद करें? तो महाराष्ट्र के नेशनल पार्क जो है उन्हें याद करने के लिए एक ट्रिक हमें याद करनी पड़ेगी। संजय ने चंदन जो गूंगा था उसके नए गांव जाकर उसे तोड़ा, तोड़ा मतलब मारा। संजय ने चंदन को मारा। चंदन गूंगा व्यक्ति था, वो अपने नए गांव में जाके रह रहा था और संजय ने वहां छोड़ा नहीं, वहां जाके मारा। संजय चंदन जो संजय ने चंदन जो गूंगा था उसके नए गांव जाके उसको तोड़ा। इसका मतलब क्या हुआ? संजय मतलब संजय गांधी नेशनल पार्क। संजय ने किसको? चंदन को ना, लेकिन चंदन क्या था? गूंगा था। गूंगा मतलब गुंगामन नेशनल पार्क। संजय, और ये देख लीजिएगा, अच्छा नए गांव का मतलब नए गांव नेशनल पार्क, तोड़ा मतलब तड़ोबा नेशनल पार्क। किसको तोड़ा भैया? चंदन को, तो चंदौली नेशनल पार्क। ये सब कहां पे है? महाराष्ट्र में। संजय ने चंदन को जो गूंगा था उसके नए गांव जाके उसे तोड़ा। ये ट्रिक याद कर लेंगे तो हमारा महाराष्ट्र का नेशनल पार्क कंप्लीट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। 6 जनवरी को महाराष्ट्र का जर्नलिज्म डे मनाया गया, आपको बताइएगा इस। इसके अलावा महाराष्ट्र में थाने डिस्ट्रिक्ट में पीरियड रूम बनाया गया है, ये जनवरी का हम रिवीजन करें महाराष्ट्र का। और देख लीजिएगा, महाराष्ट्र के गवर्नमेंट ने नागपुर का जो गोरेवाड़ा इंटरनेशनल जू है उसका नाम चेंज करके बाला साहब ठाकरे जू कर दिया है, ये भी आपको पता है, है ना। महाराष्ट्र चीफ मिनिस्टर उद्धव ठाकरे ने एक इनिशिएटिव लिया है, जेल टूरिज्म लॉन्च किया था पुणे के यरवदा प्रिजन में, ये भी हमने आपको पढ़ाया होगा, ठीक है। तो ये पॉइंट कुछ महाराष्ट्र के current affairs रिवीजन पॉइंट है जो हमने आपको बताया। आगे बढ़े गाइस, अबाउट असम की बात करें, चौथी न्यूज हमारी असम। तो असम हमारे देश का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ टी है, पहला इंफॉर्मेशन, ठीक। The largest river line island, मतलब रिवर पे तैरता हुआ आइलैंड मजौली, आपने सुना होगा, ऑन the Brahmaputra river, वो कहां पे है? असम में। पूरे दुनिया का सबसे बड़ा तैरता हुआ आइलैंड मजौली कहां पे है? ब्रह्मपुत्र रिवर असम में। Assam known as the land of the red river and the blue hills, red river and the blue hills भी बोलते हैं असम को, ठीक है। Kaziranga national park and Manas wild life sanctuary of Assam are UNESCO world heritage sites, ठीक है। Assam share the maximum number of the borders with one other states, for example Arunachal Pradesh, Manipur, Tripura, Nagaland, Mizoram, West Bengal and Meghalaya, ठीक है। और देख लीजिएगा, इंडिया का लॉन्गेस्ट रिवर ब्रिज भूपेन हजारिका, ये भी असम में है, लोहित रिवर पे बना हुआ है। एशिया की सबसे पुरानी ऑयल रिफाइनरी कहां पे? डिगबोई, असम में ही है।
असम में एक प्लेस है जतिंगा प्लेस, जहां पर मास बर्ड सुसाइड होता है, जहां पे पक्षी आते हैं और पत्थर से लड़के मर जाते हैं, है ना, सुसाइड कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक। ब्रह्मपुत्रा इंडिया की केवल एक मेल रिवर, मतलब हमारे देश में नदियों को माता माना गया है और ब्रह्मपुत्र जो है वो केवल देश में इकलौते मेल रिवर है, याद रखिएगा। तो ये पॉइंट हमारे सामने देख लीजिएगा, ठीक है। तो कुछ हमने रीजन करा दिया आपको, चलिए आगे बढ़ते हैं। पांचवी न्यूज हमारी क्या थी गाइस, कॉर्पोरेट अफेयर्स की, है ना, कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स ने आ, नियम चेंज कर दिए स्मॉल कंपनीज के। तो याद रखना मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के अंडर में कौन कौन काम करती है body, serious fraud investigation office, Indian Institute of the Corporate Office, Competition Commission of India, National Company Law Tribunal and National Company Law Appellate Tribunal. तो मे बी आपसे एग्जाम में कभी क्वेश्चन ये बन सकता है कि ये सब इंस्टीट्यूट किसके अंडर में काम करते हैं, तो Ministry of the Corporate Affairs ये भी याद कर लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़े, नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, आर के सिंह की बात करें तो आर के सिंह हमारे देश के, इनके पास कौन कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये मिनिस्टर ऑफ पावर भी हैं और इनके पास minister of the new and the renewable energy भी है, ठीक है, ये देख लीजिएगा। और इनका जो निर्वाचन क्षेत्र है वो कहां से है, आरा बिहार से है, ये भी देख लीजिएगा। आगे बात करें श्रीलंका की, तो श्रीलंका की लेजिस्लेटिव कैपिटल कहां पे है, श्री जयवर्धने कोट्टे में है। एग्जीक्यूटिव और जुडिशियल कैपिटल कोलंबो में है। प्रेसिडेंट कौन है यहाँ पे, गोटबाया राजपक्षा, और प्राइम मिनिस्टर महिंदा राजपक्षा, ये दोनों भाई भाई हैं, ठीक। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, हमने फर्स्ट की बात की थी, फर्स्ट में कुछ पॉइंट आपको हम यहां बताना चाहेंगे। जैसे गाइस मान लो एग्जाम में क्वेश्चन बन जाए, the Ministry of Earth Sciences launches first ever web based application, नाम बताइए, for the ocean data management. आपका आंसर क्या होगा, डिजिटल ओशियन एप्लीकेशन, है ना, digital ocean application. Question number two, Bharat का पहला test bed for autonomous navigation system Tihan Foundation establish कहां पर हो रहा है? अच्छा क्वेश्चन है ये, आईआईटी हैदराबाद, ठीक। एक क्वेश्चन और, name of the India first indigenously design and develop air drop container that has been tested from the IL thirty eight SD aircraft, Goa में, क्या नाम था, सहायक एनजी। तो ये कुछ क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट जनवरी के जो हमने आपको यहाँ पे दे दिए। आगे बढ़े गाइस, नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, एचएल की बात कर लें, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, इसका हेडक्वार्टर बेंगलोर में है, चेयरमैन कौन है, आर माधवन जी हैं, देख लीजिएगा, ठीक है, ये पॉइंट हमारा हो गया। आइए एमसीक्यूज की बात करते हैं गाइस। पहला क्वेश्चन हमारा, according to the WHO which country has the highest number of the new cases of the leprosy in the world annually? सबसे ज्यादा लेप्रोसी केस कहां पे गाइस? तो कल हमने आपसे बात की थी, इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर इंडिया हो जाएगा, option number is the right answer. पहले पे इंडिया, दूसरे पे ब्राजील, तीसरे पे Indonesia. What is the rank of India in the PHD CCI International Economist Resilience Rank? इसका आंसर क्या होगा?
यहां पे आंसर की बात करें तो इंडिया रैंक दूसरी है ना, पहले पे जर्मनी, ठीक। Who has been appointed as the new chairman of the Mahindra and the Mahindra Financial Services? What is the answer? And the answer is the Anish Shah, option number C is the right answer. Which country has won the men's world handball championship? ये कायरो इजिप्ट में हुआ, हमने पढ़ा था। इसका आंसर क्या होगा? डेनमार्क, ऑप्शन नंबर ए, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, डेनमार्क है और स्पेन तीसरे नंबर पे, डेनमार्क पहले नंबर पे और उसके बाद स्वीडन दूसरे नंबर पे और स्पेन तीसरे नंबर पे। वर्ल्ड वेटलैंड डे हम कब मनाते हैं? कल हम लोग बात कर चुके हैं, डेज पर भी थीम पर भी। Answer is the second February. और अगर थीम की बात करें, थीम इसकी क्या होगी? Wetland and the water, option number C is the right answer. Next question, who is author of the book Yes Man, the untold story of the Rana Kapoor? इसका आंसर क्या होगा? Answer is the Pawan C Lal, option number D. Pawan C Lal, option number D is the right answer. What is the currency of the Denmark? Denmark currency क्या है भाई? पवन सी लाल हमारा हो गया Denmark. Answer is krone, krone, option number A. तो डेनमार्क की करेंसी क्या है? क्रोने, याद कर लीजिएगा। कैपिटल आपको पता होगा मेरे ख्याल से। Next point, which of the following has been named as the Hindi word for of 2020 by Oxford? Answer is the Atmanirbhar, option number B. Which of the following state chief minister has launched the Har Ghar Pani Har Ghar Safai mission? Answer is the Punjab, option number E. Which of the following automaker company has partnered with the Google to offer cloud-based data services? ये नया क्वेश्चन आपके लिए है। तो गूगल के साथ किसने एग्रीमेंट किया, कौन सी ऑटोमोबाइल कंपनी ने? Answer is the Ford. Ford and Google, याद रखना ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Who among the following is the author of the book the little book of the encouragement? तो ये चौदहवें दलाई लामा ने लिखी है book, option number B is the right answer. A new provision of the FCRA that makes it mandatory for all NGO to receive foreign fund in a designated bank account at the which bank? New Delhi branch. कल हमने बात की थी कि सारे एनजीओ को state bank of India Delhi में अपनी ब्रांच अपना अकाउंट खोलना पड़ेगा। Option number D is the right answer. In Kerala looks ahead global conclave, how many themes covered? कल हमने बात की थी ना इसकी, कितनी थीम? नाइन थीम, नौ थीम कवर की गई है इसमें, है ना। Next question, how many amount propose for Jal Jeevan Mission in budget? देख लो, जल जीवन मिशन इन बजट में कितना अमाउंट प्रपोज किया गया, ये आपसे पूछा गया। आंसर की बात करें, आंसर इज द दो लाख सत्तासी हजार, two lakh eighty seven thousand crore rupees, two lakh eighty seven thousand crore rupees, option number D is the right answer. The UK has launched a special visa scheme that will allow the which country resident? Answer is Hong Kong. हमने बात की थी तो नॉर्थ ईस्ट आंसर हो जाएगा हांगकांग, हमारा सही आंसर हो जाएगा। Uh, who is the writer of the book Year Book which will be release in, दो ये नई नया क्वेश्चन है, ईयर बुक। तो ये एक्टर है, uh, इनका नाम क्या है? सेठ रोगेन, हाँ Seth Rogen, option number A, year book Seth Rogen. ये नया क्वेश्चन है, देख लेना थोड़ा सा। हाँ चलिए देख लीजिए, यहाँ पॉइंट है। As per the World Tourism Barometer report by the UNWTO was the worst year 2020। तो क्या बोला गया कि इंटरनेशनल अराइवल्स में कितनी कमी देखने को मिली?
इंटरनेशनल अराइवल्स में कितनी कमी देखने को मिली? तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? हमारा answer 74% option number is the right answer. ठीक है, the SpaceX of Elon Musk has recently announced to launch its first all civilian mission to space. The mission has been named as, क्या इसका नाम होगा? तो नाम की बात करें, इसका नाम क्या होगा? इसका नाम होगा <coughs> inspiration 4, option number B. Inspiration 4, option number B is the right answer. Next question, Blue Shift Aerospace startup has launch its first rocket prototype name, जो कि पहला बायोफ्यूल रॉकेट बन जाएगा। इसका नाम होगा Stardust 1.0, option number A is the right answer. तो गाइस आई होप कि आपको हमारा सेशन अच्छा लगा होगा। प्लीज हमें हमारे इंप्रूवमेंट के लिए आप फीडबैक दे सकते हैं, बट हम ट्राई कर रहे हैं कि अपने सेशन को लेटेस्ट पैटर्न के अकॉर्डिंगली और बेस्ट कंटेंट वाला सीए बनाएं। Thank you so much guys, अपना ख्याल रखिए, भूलेगा नहीं। 12 बजे अगर आपको आरआरबी और आईबीपीएस क्लरिकल में जीए की स्ट्रेटजी समझनी है या सिलेबस समझना है कि कैसे एग्जाम में कहां से क्वेश्चन बन सकते हैं, तो आप बारह बज के पांच मिनट पे अनअकैडमी पर आ सकते हैं। Thank you so much guys, अपना ख्याल।